के अंदर ही मौसमी सिंह हमारे संवाददाता और अशोक सिंघल पल पल की जानकारी देते हुए। अशोक, जैसा कि आपने बताया, rahul gandhi सबसे आगे की ओर बैठे हुए हैं, मोबाइल में वो कुछ मैसेज टाइप कर रहे हैं और जाहिर तौर पर उनके लिए भी आज का दिन बेहद चुनौती भरा, क्योंकि क्या उन्हें श्रीनगर एयरपोर्ट से बाहर जाने दिया जाएगा, इसकी संभावना बेहद कम है। लेकिन हमारे संवाददाता प्लेन के अंदर से हर एक तस्वीर आप तक पहुंचा रहे हैं ताकि हमारे दर्शक देख पाएं कि विपक्ष इस पूरे मामले में दरअसल राजनीति करना चाहता है या वास्तव में कश्मीर के लोगों को लेकर संजीदा है। मैं चाहूंगी कुछ और लोगों से अगर आप बातचीत कर पाए अशोक, और इसके साथ ही बता पाए, क्योंकि बार बार सत्ता पक्ष यही कह रहा है कि दरअसल सिर्फ और सिर्फ अपनी राजनीति को चमकाने के लिए, कश्मीर के माहौल को खराब करने के लिए विपक्ष की ओर से यह कोशिश की जा रही है, क्योंकि मोदी सरकार को लेकर उसके पास दूसरा कोई मुद्दा बचा नहीं है। अशोक
अशोक जी, अशोक जी सामने रहिए ना, वो लाइन पे आप, आप
अशोक जी मेरी आवाज मिल रही है क्या आपको? अशोक, मेरी आवाज आ रही है आप तक?
कटे हुए हैं, फ्रेम में हैं, मैं बोल रहा हूँ,
अशोक सिंघल हमारे संवाददाता उसी फ्लाइट के भीतर मौजूद हैं, चूंकि थोड़ी ही देर में, बस कुछ ही पलों में ये फ्लाइट टेक ऑफ करने जा रही है। जाहिर तौर पर वहां की व्यवस्था को अब ठीक किया जा रहा होगा, सभी को अपनी अपनी जगह पर बैठने के लिए कहा जा रहा होगा। और ये rahul gandhi की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi, जिनके नेतृत्व में नौ पार्टियों के ग्यारह नेता इस वक्त टेक ऑफ करने जा रहे हैं। श्रीनगर जा रही फ्लाइट में rahul gandhi की मौजूदगी है। आपको बता दें, सबसे पहले जाके फ्रंट सीट पर वो बैठे, बाद में हो सकता है कि चूंकि वहां पर दूसरे आम पैसेंजर भी हैं, बाद में वो पीछे की सीट पर आके बैठे, जैसा कि तस्वीरों में हम समझ पा रहे हैं, देख पा रहे हैं। लेकिन rahul gandhi क्या श्रीनगर एयरपोर्ट से वापस भेज दिए जाएंगे? और वापस जब दिनेश त्रिवेदी तस्वीरों में आपको दिखाई दे रहे हैं, टी एम सी के नेता phone पर किसी से बातचीत करते हुए, दिनेश त्रिवेदी टी एम सी के सांसद फोन पर किसी से बातचीत करते हुए।
Uh, he chooses
मौसमी सिंह
uh, sense of who's sitting where.
हमारे संवाददाता, लगातार उनकी यही कोशिश है कि वो नेताओं से ज्यादा से ज्यादा रिएक्शन ले पाएं, क्योंकि सरकार की ओर से पहले ही कहा जा चुका है कि दरअसल शहर में एंट्री की इजाजत नहीं मिलेगी। प्रशासन की ओर से दो टूक विपक्षी नेताओं को यह स्पष्ट कर दिया गया। उसके बावजूद ये तमाम नेता वहां पर पहुंचना चाहते हैं। प्रशासन ने कहा है कि श्रीनगर का दौरा ना करें। ऐसे वक्त में सरकार सीमा पार से आने वाले आतंकवाद और आतंकवादियों के खतरे का सामना कर रही है, ऐसे वक्त में इनका वहां पर जाना ठीक नहीं है। अशोक, मेरी आवाज मिल रही है तो आप अपनी बात जल्दी से पूरी कर लें, क्योंकि अब फ्लाइट के टेक ऑफ का वक्त भी हो रहा है। अशोक
देख लेना।
सर, एयरपोर्ट से आगे कोई भी विपक्षी नेता को जो बाहर से आ रहे हैं,
दूसरों को नहीं जाने दें, हमको कैसे नहीं जाने देंगे?
अशोक सिंघल हमारे संवाददाता, ऐसा लग रहा है कि उन तक
ले जाएंगे हम
तो रिटर्न टिकट बुक है कि नहीं बुक है आपका?
हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है, लेकिन उनकी ये लाइव तस्वीरें हमारे दर्शक देख रहे हैं।
ना
ये तीन अलग अलग तस्वीरें।
कराए हैं कि नहीं?
ना ना, अभी नहीं।
नहीं कराए हैं टिकट, तो देखा जाएगा जो होगा,
कोई और क्या, अपना देश है
जो होगा मंजूर खुदा होगा।
और क्या, अपनी सरकार है, तो जो होगा देखा जाएगा।
तो आपको इमरजेंसी के दिन याद आते हैं इससे कि नहीं याद आते हैं?
अब हम तो सबसे ज़्यादा इमरजेंसी में साढ़े चार साल बंद रहे हैं।
लगातार विपक्ष ये आरोप लगा रहा है कि इमरजेंसी है, ये अघोषित अनअनाउंस्ड इमरजेंसी है, तो आपको लगता है कि ये इमरजेंसी के दौरान जो दौर था वही दौर चल रहा है?
ऐसा है कि हम लोग तो सोच रहे हैं कि भाई यानी वो कह रहे हैं वहाँ बहुत नॉर्मल पोजीशन है, तो हम लोग यानी जा रहे हैं कि देखें कि नॉर्मल पोजीशन है कि नहीं है।
हम्म
नहीं है तो जो गड़बड़ होगी वो सरकार को बताएंगे। हम कोई वहाँ ऐसा ऐसा काम करने नहीं जा रहे हैं कि जो सरकार का सहयोग कर रहे हैं, वहाँ सहयोग करेंगे।
हम्म सरकार का सहयोग करेंगे। So Gaurav, we need to sign off because you know we understand we do not want.
Mausami Singh हमारी संवाददाता बातचीत करती हुई, आपको बता दें लोकतांत्रिक जनता दल के अध्यक्ष हैं शरद यादव, उनसे और जब उन्होंने पूछा कि क्या देश में इमरजेंसी जैसे हालात है, राहुल गांधी की तस्वीरें आप इस वक्त देख रहे हैं टीवी स्क्रीन पर। राहुल गांधी जो खड़े हो गए हैं कुछ लोगों से बातचीत भी करते हुए, राहुल गांधी के नेतृत्व में दरअसल ये ग्यारह नेता श्रीनगर पहुंचना चाहते हैं। तहसीन पुनावाला स्टूडियो में हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनके साथ बातचीत के सिलसिले को आगे मैं बढ़ाऊं, लेकिन उसके पहले शरद यादव से जब सवाल मौसमी सिंह ने ये पूछा कि क्या इमरजेंसी जैसे हालात इस वक्त देश में आपको दिखाई दे रहे हैं, तो उनके लिए जवाब देना मुश्किल था। हालांकि उन्होंने कहा कि दरअसल साढ़े चार सालों तक वो जेल में रहे और यही वो शरद यादव हैं जिनको साढ़े चार सालों तक कांग्रेस पार्टी ने जेल में रखा। अब उसी कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष के साथ श्रीनगर में वो कूच करने जा रहे हैं मोदी सरकार को घेरने के लिए। अशोक, मेरी आवाज मिल रही है क्या आप तक?
होल्ड बनेगा।
अशोक सिंघल हमारे संवाददाता। ग्यारह बजकर बावन मिनट हो चुके हैं। आपको बता दें जो जानकारी हमारे तक तक थी, विस्तारा की ये फ्लाइट ग्यारह पचास पर टेक ऑफ करने वाली थी, लेकिन लाइव तस्वीरें सामने आ रही हैं, यानी कि अभी तक उड़ान इस फ्लाइट ने भरी नहीं है। अशोक, ग्यारह बजकर बावन मिनट हो चुके हैं, कितनी देर में उड़ान भरने वाली है ये फ्लाइट?
आ नहीं रहा फोन क्या?
कुछ तकनीकी दिक्कत आ रही है, इस वजह से अशोक सिंघल हमारे संवाददाता तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। डायरेक्ट अगर उन्हें हम फोन के जरिए संपर्क साध पाए, क्योंकि अब बेहद कम वक्त रह गया है। कहा जा रहा था विस्तारा की ये फ्लाइट जो ग्यारह बजकर पचास मिनट पर टेक ऑफ कर जाएगी, ग्यारह बावन हो चुके हैं, दो मिनट ज्यादा, अभी तक अभी तक उड़ान नहीं भरी है, यानी कि हो सकता है कुछ देरी हो रही हो। लेकिन ये तस्वीरें देखिए, Exclusive तस्वीर aajtak जो अपने कैमरे में कैद करके आप तक लेकर आया है, क्योंकि सवाल सबसे बड़ा यही विपक्षी दल के नेताओं की ओर से जो बार बार पूछा जा रहा है। एक बार इस पर जल्दी से तहसीन मैं चाहूंगी अपनी टिप्पणी दे दीजिए। जब मना किया गया है विपक्षी दल के नेताओं को, तो फिर इस तरह की जबरदस्ती क्यों की जा रही है?
किसने मना किया है?
प्रशासन ने मना किया है, आप मत आइए।
किस संविधान के किस प्रावधान से?
सावधान, अगर अगर वहां पर हालात खराब हो सकते हैं, अगर पहले से वहां पर इस तरह की व्यवस्था की गई है कि जाकर इन लोगों की राजनीति के जरिए दरअसल श्रीनगर में माहौल बिगाड़ने की साजिश हो सकती है ताकि सरकार को घेरा जा सके, तो अपनी सियासत चमकाने की कोशिश है, सरकार मना कर रही है, आप लोग मानने के लिए तैयार नहीं हैं।
प्रावधान से, संविधान का किस हाँ हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, तो जमहूरियत का मतलब ये है कि राजनीति बंद होना चाहिए।
अब देखिए शरद अब इस पर जाएंगे फिर तो शरद यादव साढ़े चार साल जेल में बंदी की बात कर रहे थे इमरजेंसी के दौरान, और आज उसी के पूर्व अध्यक्ष के साथ वो मोदी सरकार को घेरने के लिए जा रहे हैं।
करेक्ट, तो गलत हुआ,
तो जमहूरियत को आप लोगों ने अपने हिसाब से भी तो डिसाइड करके रखा हुआ है।
कल कल एक गलत हुआ इमरजेंसी, तो क्योंकि वहाँ पर गलत हुआ इसलिए इस वक्त आप उमर अब्दुल्ला को जेल में बंद करेंगे क्योंकि साढ़े चार साल इंदिरा जी ने कोई गलत काम किया। बोल दीजिए कि ये तर्क सही है, बोल देते मोदी जी पहले ही चुन वोट मांगने से पहले कि इंदिरा जी ने ये सारे गलत काम किए, मैं भी करूँगा और मेरा डिफेंस यही होगा कि उन्होंने गलत किया तो मैं करूँगा। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, उसका जवाब दीजिए। क्या स्टेटमेंट उमर अब्दुल्ला ने दिया कि वो आज जेल में बंद है? क्या गलत स्टेटमेंट? एक स्टेटमेंट बता दीजिए।
मैं बी जे पी के नेता तो हूं नहीं कि मैं इस सवाल का जवाब दूं।
हाँ मैम, नहीं आप आप, आप मैम, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, बहुत आदर करता हूँ। आप एक पत्रकार है, आप खुद गई थी श्रीनगर, आप बताइए उमर अब्दुल्ला ने क्या कहा? मैं महबूबा मुफ्ती की बात नहीं कर रहा हूँ, फारूक साहब की नहीं, मैं उमर साहब की बात कर रहा हूँ।
देखिए बीजेपी का जो कहना है कि दरअसल उन लोगों की वजह से वहां के हालात खराब हो सकते थे, और आपको क्या लगता नहीं है कि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर पर वहां के लोगों को भड़काने का वो लोग काम करते?
अरे हो सकते थे ये मोदी जी, अब मोदी जी जादूगर एस्ट्रोलॉजर हो गए। जी मैम, अब मोदी जी एस्ट्रोलॉजर हो गए, हो सकते हैं मोदी जी फ्यूचर प्रेडिक्ट कर सकते हैं। क्या किया है कानून इस काम पे?
सरकार एहतियातन कुछ तो कदम उठाएगी ना तहसीन।
नहीं, बिल्कुल, और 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 संविधान और आइन का निज़ाम सबसे ऊपर रहना चाहिए। क्या स्टेटमेंट उमर अब्दुल्ला ने दिया कि आज वे जेल में है? मुझे वो जानना है, मैं और कोई बात नहीं जानना चाहता हूं। उमर अब्दुल्ला का स्टेटमेंट बताइए। क्या आप कोई भविष्य में दे सकते हो उसके लिए आज उसको जेल में बंद सकते हैं? मोहतरमा, कल आपने कोई गलत स्टेटमेंट भविष्य में दिया, अगर मैं कल वजीर दाखिला बन गया तो आज आपको जेल में बंद कर सकता हूं? ये कौन सा कानून का निजाम है? या मैं कल गलत स्टेटमेंट दूंगा तो आप कल
पल ये फ्लाइट यहाँ से उड़ेगी विस्तारा के, जिसमें राहुल गांधी विपक्षी पार्टियों के नेताओं के साथ इस फ्लाइट में बैठे हुए हैं और नौ पार्टियों के नेता हैं इस फ्लाइट के अंदर। नौ नौ नेता हैं इसमें, गुलाम नबी आज़ाद, आनंद शर्मा, शरद यादव और डी राजा, ये तमाम लोग यहाँ पे मौजूद हैं। टी एम सी के दिनेश त्रिवेदी, माजिद मेमन एन सी पी के तमाम लोग इसमें मौजूद हैं। तमाम नेताओं का, आर जे डी के मनोज झा हैं, सब लोगों का ये कहना है कि हम लोग श्रीनगर जा रहे हैं, लोगों से मिलेंगे, मुलाकात करेंगे, वहाँ के हालात का जायजा लेंगे और हम लोग इसी कोशिश में कि वो भारत का हिस्सा है तो हम भारत में क्यों नहीं जा सकते। जम्मू कश्मीर प्रशासन ने एडवाइजरी कल जारी की थी कि इन लोगों को वहाँ नहीं आना चाहिए, शांति भंग हो सकती है, इसलिए इनसे निवेदन है कि वो लोग यहाँ ना आए। लेकिन लेकिन ये लोग कह रहे हैं कि हम जाएंगे। कि जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने भी कहा कि आप आकर के हालात का जायजा दें, क्योंकि राहुल गांधी ने ये बोला था कि राहुल गांधी ने ये बोला था कि कुछ रिपोर्ट्स ठीक नहीं आ रही है। उसके बाद गवर्नर ने उनको इनवाइट किया, उसके बाद राहुल गांधी ने जब एक्सेप्ट किया तो गवर्नर ने कहा कि राजनीति की जा रही है। उसके बाद आज राहुल गांधी एक डेलीगेशन लेकर के श्रीनगर जा रहे हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर प्रशासन के तेवर को देखते हुए नहीं लगता कि श्रीनगर एयरपोर्ट के बाहर इनको जाने दिया जाएगा। आप देख सकते हैं कि ये शरद यादव यहाँ बैठे हुए हैं, मनोज झा वहाँ बैठे हुए हैं, मनोज झा वहाँ बैठे हुए हैं, और तमाम पार्टी के नेता डी राजा यहाँ मौजूद हैं, मनोज झा सामने दिखाई दे रहे हैं। आप देख सकते हैं कि राहुल गांधी सबसे पहली सीट पर इसमें मौजूद हैं मौजूद हैं और मेरे कैमरामैन आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पूरा मीडिया इस फ्लाइट के अंदर है और इस इस फ्लाइट से वो लोग जाने की कोशिश कर रहे हैं कि श्रीनगर के बाहर भी जाया जाए। तमाम नेताओं का ये कहना है कि भारत का हिस्सा है जम्मू कश्मीर, हम लोग क्यों नहीं जा सकते। लेकिन जम्मू कश्मीर प्रशासन को लगता है कि वहाँ पे शांति कायम हो चुकी है, हालात सामान्य है, इन नेताओं के आने से शांति भंग होगी तो उनको नहीं जाना चाहिए। ये ये स्थिति है वहाँ पर। लेकिन तमाम नेता ये जा रहे हैं डेलीगेशन लेकर के। राहुल गांधी राहुल गांधी सबसे पहली विस्तारा की जो ग्यारह पचास की फ्लाइट है इसमें राहुल गांधी सबसे पहली सीट पर बैठे हुए हैं और ये तमाम लोग जो श्रीनगर के लिए रवाना होने वाले हैं, किसी भी पल किसी भी पल रवाना होने वाले हैं राहुल गांधी के साथ ये तमाम पार्टियों के नेता। और आप देख सकते हैं कि इस फ्लाइट इस फ्लाइट के अंदर मीडिया और पॉलिटिकल पार्टीज के नेता हैं, कुछ लोग जम्मू कश्मीर के भी ट्रैवल कर रहे हैं और ये लोग वहां जा रहे हैं।
Okay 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 okay, खत्म। Okay, thank you very much. हो गया।
तो देख सकते हैं कि फ्लाइट उड़ने वाली है और कुछ ही देर में, करीब डेढ़ घंटा लगेगा यहाँ से श्रीनगर पहुंचने में इस विस्तारा की फ्लाइट को, और ये लोग जाएंगे। लेकिन जम्मू कश्मीर एयरपोर्ट पे तमाम सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं वहाँ के प्रशासन के द्वारा श्रीनगर एयरपोर्ट पर, और कोशिश यही है कि प्रशासन की कि इनको एयरपोर्ट से बाहर ना जाने दिया जाए। लेकिन ये लोग नेता बार बार ये कह रहे हैं कि हम लोगों को क्यों रोका जा रहा है, हम वहाँ लोगों से मिलना चाहते हैं, हम भी इस देश के नागरिक हैं और जम्मू कश्मीर भी भारत का हिस्सा है, तो हमारे जाने से क्यों शांति भंग होगी। हम लोग लोगों से मिले, वहाँ का जायजा लेंगे तो अच्छा है ना। जो उनकी खुशियाँ उनमें हम सेलिब्रेट करना चाहते हैं, उन लोगों की खुशियों में धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद जो हालात बने हैं उनको हम देखना चाहते हैं। जी, तो ये ये हम लोग अब यहाँ से श्रीनगर के लिए रवाना हो रही है विस्तारा की फ्लाइट, विस्तारा की फ्लाइट, और उसके बाद हम लोग श्रीनगर में जा करके इन नेताओं के साथ देखेंगे कि क्या प्रशासन इनको अंदर श्रीनगर एयरपोर्ट के बाहर जाने देता है या नहीं जाने देता है, क्या स्थिति रहती है और ये नेता प्रशासन के साथ क्या बातचीत करते हैं, उनको मना पाते हैं बाहर जाने के लिए या नहीं।
अशोक सिंह,
ये हम लोग आपको एक एक पल की रिपोर्ट श्रीनगर एयरपोर्ट से और इस फ्लाइट से देते रहेंगे। कैमरामैन विनोद के साथ अशोक सिंघल, दिल्ली एयरपोर्ट, विस्तारा की फ्लाइट से।
देखिए अब बारह बजने जा रहे हैं दिन के, यानी कि अब से कुछ ही देर में ये फ्लाइट टेक ऑफ करेगी। एयर होस्टेस की ओर से सबसे पहले नियम कायदे कानून जितने भी होते हैं वो समझाया जाएगा और उसके बाद कुछ ही पलों में ये फ्लाइट टेक ऑफ कर देगी। हमारे संवाददाता अशोक सिंघल जिनकी मौजूदगी है, मौसमी सिंह भी इसी फ्लाइट में मौजूद हैं। हर एक तस्वीर आज तक आप तक पहुंचाएगा। और ये देखिए राहुल गांधी आपको दिखाई दे रहे हैं, पूर्व अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी के, जिनके नेतृत्व में नौ पार्टियों के नेता पहुंचने जा रहे हैं श्रीनगर, लेकिन श्रीनगर एयरपोर्ट से बाहर जाने की इजाजत उनको नहीं दी जाएगी। श्रीनगर जा रही फ्लाइट में राहुल गांधी की मौजूदगी है। तमाम खास मेहमान लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं जिनके साथ चर्चा को नए सिरे से हम आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि बार बार प्रशासन की ओर से जब मना किया जा रहा है कि आप श्रीनगर मत आइए, राजनीति चमकाने की जगह वो नहीं है, हालात को सामान्य बनाए जाने की कवायद सरकार की ओर से की जा रही है, तो आखिर विपक्षी नेताओं की ओर से ये मनमानी क्यों की जा रही है? या फिर दूसरा पक्ष ये हो सकता है कि कुछ ऐसा है जिसको छिपाने की कोशिश सरकार की ओर से की जा रही है। बड़ी खबर इस वक्त की, rahul gandhi समेत कई विपक्षी नेताओं की मौजूदगी है। सभी विपक्षी नेता श्रीनगर की उड़ान के लिए तैयार हो चुके हैं। कुछ ही देर में फ्लाइट टेक ऑफ करेगी। बारह बजे का वक्त हो चला है। श्रीनगर एयरपोर्ट के बाहर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। और आपको ये भी बताते चलें कि इस फ्लाइट के अंदर जितने भी नेता मौजूद हैं, कहा जा रहा है कि उनको एयरपोर्ट के बाहर श्रीनगर से जाने नहीं दिया जाएगा, लेकिन श्रीनगर से वापस लौटने की फ्लाइट में इन लोगों ने कोई टिकट अब तक नहीं लिया है। अशोक सिंघल ने इस फ्लाइट में मौजूद जितने भी विपक्षी नेता हैं उन सबसे की है बातचीत, एक बार फिर से सुनते हैं।
गांधी सहित नाइन विपक्षी पार्टियों के नेता आज श्रीनगर जा रहे हैं और इसी फ्लाइट से जा रहे हैं। विस्तारा की ग्यारह पचास की फ्लाइट है, हम लोग इसी फ्लाइट में मौजूद हैं। rahul gandhi पहुंच चुके हैं, तृणमूल कांग्रेस के नेता दिनेश त्रिवेदी पहुंच चुके हैं, डी राजा और एन सी पी के माजिद मेमन, तमाम लोग यहां पहुंच चुके हैं और पूरा मीडिया इसमें दिल्ली से इस फ्लाइट में मौजूद है। और ये लोग जानना चाहते हैं कि धारा तीन सौ सत्तर खत्म होने के बाद वहाँ के हालात क्या हैं, वहाँ लोगों से मिलना चाहते हैं और वहाँ के नेताओं से मिलना चाहते हैं। लेकिन जम्मू कश्मीर प्रशासन ने इनको श्रीनगर में आने से मना किया। इनका प्रशासन का ये कहना है कि इनके आने से वहाँ के हालात खराब होंगे, वहाँ की शांति भंग हो सकती है, इसलिए ये नेता श्रीनगर ना आए तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन जिस ढंग से प्रशासन ने कड़े तेवर दिखाए हैं, इनसे आग्रह किया, उसको देखते हुए लगता है कि श्रीनगर एयरपोर्ट से बाहर इन नेताओं को जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। लेकिन ये नेता जाना चाहते हैं। और जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने पिछले दिनों rahul gandhi को न्योता दिया था कि आप आकर के वहाँ के हालात देखें। उस न्योते को rahul gandhi ने स्वीकार किया था और उसके बाद आ, लेकिन जब न्योते को स्वीकार किया तो गवर्नर ने ये कहा कि आप जो हैं राजनीति कर रहे हैं इस मुद्दे पे, तो उसके बाद ये मामला आ, आ, आगे नहीं बढ़ पाया था। लेकिन rahul gandhi ने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि जम्मू कश्मीर से रिपोर्टें ठीक नहीं आ रही हैं धारा तीन सौ सत्तर खत्म होने के बाद। उसके बाद ही राज्यपाल ने उनको न्योता दिया था। लेकिन अब ज, अब जो है आप देख सकते हैं कि माजिद मेमन एन सी पी नेता इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। माजिद मेमन साहब, माजिद साहब,
जा रहा है कि अभी जो है वो नहीं आना चाहिए क्योंकि
देखिए, हमें हमें
प्रशासन आप लोगों को नहीं चाहता,
नॉर्मलसी जो है ग्रेजुअली लौट रही है वहां पर।
हमें सिर्फ इस बात का अफसोस है कि क्या सरकार हमें खतरनाक लोग समझते हैं। हम जाकर वहां सरकार की सहायता करें, हम चाहते हैं
लेकिन वो नहीं चाहते कि आप लोग आए। उनका कहना है कि आपके आने से वहाँ हालात ठीक नहीं होंगे, शांति भंग होगी।
क्यों कोई हम कोई ऐसा शांति भंग करने वाला काम नहीं करना चाहते हैं। अगर वो इस तरह से हमें रोकते हैं तो वो लोकतंत्र की हत्या।
नहीं, एयरपोर्ट से बाहर आपको नहीं देने जाने दिया जाएगा।
आप देखें, आप पहुंच के देखते हैं, डिसाइड करें।
लेकिन डी राजा भी हमारे साथ मौजूद है, देख सकते हैं कि सी पी आई के राजा साहब, वहाँ का जम्मू कश्मीर प्रशासन कहते हैं कि आप लोग वहाँ नहीं जा सकते, आपके जाने से हालात खराब होंगे, शांति भंग होगी।
जाने के लिए तैयार हैं और
We are not going there to create any law and order problem. If government thinks, government admits its failure to maintain law and order, peace, harmony in the state of Jammu and Kashmir. We are going there to tell the people of Jammu and Kashmir, the whole country is with them.
ji Sharad Yadav ji भी हमारे साथ मौजूद हैं। शरद यादव जी, आप लोगों को वहां जाने से मना किया जा रहा है कि आप लोग वहां नहीं जा सकते क्योंकि शांति भंग होगी आप लोगों के जाने से।
तो ये तो आप कह रहे हैं, हम लोग तो जा रहे हैं, अब जाने देंगे तो नहीं जाने देंगे तो क्या करेंगे?
जी नहीं, पर उन्होंने जम्मू कश्मीर प्रशासन ने मना किया है कि आप लोग वहां ना आए, उसके बाद भी आप लोग जा रहे हैं,
तो क्या हुआ? ये हमारा देश है, हमारा देश है। और यदि पुलिस है, प्रशासन उनके पास है तो रोक लें।
तो आप लोग जाएंगे वहां पे, एयरपोर्ट से बाहर नहीं जाने की अनुमति दी जाएगी तो फिर कैसे करेंगे आप लोग?
अब इसको कैसे बताएं, वहाँ देखेंगे क्या करना है, वहाँ जाके देखेंगे। सब लोग, हम अकेले हैं, सबकी राय से जो होगा देखा जाएगा।
जी जी बिल्कुल, शरद यादव साहब का कहना है कि हम लोग वहां जाएंगे। हमारे साथ डी एम जी, आप लोगों को मना किया गया है कि you are not allowed there because of.
No, we are optimistic and we, we go with the hope and belief that they, we would, they would help us to go and uh, see the situation. So we are hopeful that they will understand our responsibility and uh, we are hopeful that they will help us to see the situation.
बस ये आखिरी में मनोज झा आर जे डी के भी हमारे साथ मौजूद हैं। मनोज जी, आप लोगों को मना किया गया कि आप लोग अलाउ नहीं।
मानिए मानिए मानिए,
आइए,
आ जाइए आ जाइए।
बिल्कुल देख सकते हैं, बिल्कुल मनोज जी, बस आखिरी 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 सवाल मनोज जी।
आप अपना काम कर रहे हैं, मैं अपना काम कर रहा हूँ। मैं यहाँ बैठ जा रहा हूँ।
हाँ मनोज जी, ये बताइए कि आप लोगों को कहा गया कि आप लोग ना आए।
देख मेरा।
संदेश देना चाह रहा है आ, आ, सत्ता पक्ष को कि हम लोग जो है ग्राउंड सिचुएशन असेस करेंगे। सिचुएशन इतनी नॉर्मल है तो आप आ, हम लोग को श्रीनगर एयरपोर्ट के आगे भी अलाउ अलाउ करें। aajtak आपको पल पल की जानकारी देगा, जिस तरह से हम इस फ्लाइट में भी आपको सारी जानकारी देते रहे। जैसे ही हम लोग वहाँ पर लैंड करेंगे सबसे लेटेस्ट अपडेट्स आपको aajtak में मिलेंगी। कैमरा पर्सन अनिल जायसवाल के साथ मौसमी सिंह, दिल्ली, aajtak.
प्लेन के अंदर हमारे दो संवाददाताओं की मौजूदगी है। इन तमाम नेताओं के साथ ये लोग भी टेक ऑफ करने वाले हैं कुछ ही देर में श्रीनगर के लिए, वहां उतरेंगे और उसके बाद प्रशासन किस तरह का व्यवहार करता है, क्या बाहर जाने देता है या फिर वापस उन्हें भेज देगा, क्योंकि जितने भी ग्यारह ये नेता हैं जो फ्लाइट इस फ्लाइट में मौजूद हैं और दिल्ली से टेक ऑफ करने वाले हैं, उड़ान बस थोड़ी देर में भरने वाले हैं श्रीनगर के लिए। दरअसल वापसी का टिकट किसी के पास भी नहीं है और माना जा रहा है कि दरअसल बाहर जाने की इजाजत दी नहीं जाएगी तो उन्हें दूसरी फ्लाइट से वापस लौटना पड़ेगा। रविंद्र रैना साहब हमारे साथ जम्मू कश्मीर भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष लगातार जुड़े हुए हैं। रविंद्र साहब, अब तो फ्लाइट टेक ऑफ करने वाली है, तो उम्मीद क्या की जाए, बैरंग आप लोग वापस भेज देंगे या फिर इनको भी आप जितना अधिकार मिलेगा ताकि कश्मीर के आम जनता के बीच जाकर ये लोग भी देख पाए कि आप लोगों की ओर से, यानी कि बीजेपी जो दावा कर रही है सामान्य स्थिति का, उसमें सच्चाई कितनी है?
देखिए चित्रा जी, आप खुद कश्मीर के अंदर दस दिनों तक रही हैं और आपको किसी ने नहीं रोका। आप पूरे दक्षिण कश्मीर हो, पूरे उत्तरी कश्मीर हो, मध्य कश्मीर हो, आप हर जगह गई हैं, आपने हर जगह से रिपोर्ट की है, आपको किसी ने नहीं रोका। इनके ऊपर इसलिए हमको संदेह है कि इनकी भाषा ठीक नहीं है, इनके पिछले पंद्रह दिन के अंदर जो बयान आए हैं वो ठीक नहीं है। कश्मीर घाटी के अंदर ये आज ये कह रहे हैं कि हम जम्मू कश्मीर के टूर पर हैं, ये जम्मू कश्मीर के टूर पर नहीं है, ये कश्मीर घाटी के श्रीनगर के डाउनटाउन में जाना चाहते हैं।
हम्म
जम्मू कश्मीर के अंदर तीन सौ से ऊपर पुलिस स्टेशन है, अगर बीस पुलिस स्टेशन छोड़ दिए जाएं, मैं आपको यकीन देता हूं कि दो सौ अस्सी पुलिस स्टेशन जो जम्मू कश्मीर के अंदर हैं वो बिल्कुल नॉर्मलसी से चल रहे हैं। वहां स्कूल खुले हैं, नॉर्मल लाइफ चल रही है, बिजनेस खुले हैं, दुकानें खुली हैं, लोग अपना काम कर रहे हैं, व्यवसाय चल रहे हैं, टैक्सियां गाड़ियां सब चल रही है। सिर्फ कश्मीर घाटी के अंदर जो श्रीनगर का एरिया है, श्रीनगर का भी एक भाग जिसको डाउनटाउन कहते हैं, उस डाउनटाउन के क्षेत्र के अंदर अलगाववादी, आतंकवादी, पत्थरबाजों को आगे लगाकर उनको भड़काकर इंस्टिगेट करके वहां के हालात खराब कर सकते हैं।
हम्म
और ये नेता गुलाम नबी आजाद भी बार बार श्रीनगर जाते हैं। मैं सवाल पूछता हूं, पिछले पंद्रह दिनों से गुलाम नबी आजाद जी ने कोशिश क्यों नहीं की जम्मू आने की, रजौरी पुंछ जाने की, डोडा किश्तवाड़ जाने की कोशिश क्यों नहीं की? गुलाम नबी आजाद जी ने लेह और करगिल जाने की कोशिश क्यों नहीं की?
हम्म
बारामूला, कुपवाड़ा, अनंतनाग जाने की कोशिश क्यों नहीं की? गांदरबल और पहलगाम, गुलमर्ग जाने की कोशिश क्यों नहीं की? क्यों बार बार श्रीनगर और श्रीनगर के डाउनटाउन में जाकर पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि यहां के अंदर ये हिंदुस्तान को बदनाम करने की साजिश कर रहे हैं? जो काम पाकिस्तान के लोग नहीं कर सके, जो लोग देश विरोधी ताकतें नहीं कर सकी, वो लोग आज ये कांग्रेस के नेता राहुल गांधी जी और उनके साथ ये जो विपक्ष के नेता हैं ये करने पर आमादा हैं।
हम्म
जो जो भारत विरोधी ताकतें चीन और पाकिस्तान करने में विफल रहा यूनाइटेड नेशन के अंदर, उस काम को आगे बढ़ाने का काम कांग्रेस के नेता और विपक्ष के नेता कर रहे हैं।
हम्म हम्म
इनकी मंशा ठीक नहीं है, ये देश के साथ गद्दारी कर रहे हैं, ये देश के साथ बहुत बड़ा धोखा कर रहे हैं।
तहसीन पूनावाला, जल्दी से इसका आप जवाब दे दीजिए, उसके बाद आशुतोष मिश्रा के पास। दरअसल आप लोगों की मंशा ही ठीक नहीं है और कई नेताओं के बयान भी तो इस तरह के आए हैं ना तहसीन, फिर जाने की इजाजत क्यों दी जाए, क्योंकि माहौल बिगड़ सकता है वहां का।
आज रविंद्र रैना जी को गद्दारी शब्द का मतलब समझ में आ रहा है। जब मोदी जी उनके साथ उनको लेकर हुकूमत बना रहे थे और आ, मुफ्ती साहब ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया, तब उनको गद्दारी शब्द का मतलब समझ में नहीं आया। बहरहाल मैं पास्ट में नहीं जाना चाहता हूँ, मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ, चलो राहुल गांधी गद्दार है, शहीद का बेटा है पर गद्दार है, तो सत्यपाल मलिक ने उनको इन्वाइट क्यों किया? सत्यपाल सिंह भी गद्दार है, इनवाइट सत्यपाल मलिक ने किया। चित्रा जी आपका जिक्र हुआ इसलिए मैं आपको इस डिबेट में ला रहा हूँ। आप भी थे श्रीनगर में, तस्वीरें मैंने देखी, आप कश्मीर में थे, आप एक बहुत ही साहसी पत्रकार है, बहुत ही अच्छी पत्रकार है। सारी दुकानें तो बंद थी आपकी चित्र में पीछे, काय को आप टीवी पर आकर झूठ कह रहे हो? जो सत्य है सत्य बोलो, झूठ तो थे। आपकी तस्वीरें आज भी ट्विटर पे, सारी दुकानें बंद थी, तो कौन सी दुकानें चालू है? अगर दुकानें बंद है और हालात सामान्य है तो देश को दिखाइए, और नहीं सामान्य तो आप जिम्मेदारी लीजिए।
हमने दिखाया था दुकानें बंद हैं।
आपने आपने क्यों बुलाया rahul gandhi को? इनविटेशन तो पहले सत्यपाल मलिक ने दिया। क्या rahul gandhi ने सत्यपाल मलिक को कहा मुझे आना है? सत्यपाल मलिक ने कहा जी
नहीं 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 तहसीन, ये जरा क्लियर कीजिए, आप ये रविंद्र रैना साहब के लिए कह रहे हैं या हमारे लिए कह रहे हैं?
नहीं नहीं आपके लिए क्यों आ, नहीं आप पत्रकार थे, मैं आप, आपकी इज्जत करता हूं, आप गए, आपकी तस्वीर आपने खुद बताया दुकानें पीछे बंद थी। अब अब रविंद्र साहब कह रहे हैं कि सारी दुकानें खुली है, आप आए, आपका जिक्र उन्होंने किया, तो सच क्यों नहीं कहते? दूसरी बात, मेरी पिटिशन, सिर्फ मेरी पिटिशन सुप्रीम कोर्ट में, अटर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में कहा हालात सामान्य नहीं है, हम नहीं जानते ग्राउंड पे क्या हो रहा है। अटर्नी जनरल ये बात सुप्रीम कोर्ट में कहते हैं।
तहसीन, क्या हालात कश्मीर के पहली बार खराब हुए हैं? क्या इसके पहले वहां पर पत्थरबाजी नहीं होती थी?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं हुई है,
क्या वहां पर पंद्रह अगस्त के दिन क्या पाकिस्तान के झंडे कुछ इलाकों में नहीं लहराए जाते थे?
बिल्कुल हुए।
क्या वहां पर आज के पहले कर्फ्यू नहीं लगा?
अब मैं जवाब देता हूं, बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल।
और क्या अगर माहौल वहां का बिगड़ता था तो एहतियातन पहले लोगों को हिरासत में नहीं लिया जाता था? फिर एक ही मुद्दे पर जो बेहद संवेदनशील मुद्दा है उसको लेकर आप लोग सियासत, एक सेकंड मैं लौटूंगी, मैं बिल्कुल लौटूंगी।
अब मैं इसका जवाब देता हूं, मैं इसका जवाब देता हूं, मैं इसका जवाब देता हूं, मैं आपको जवाब देने का मौका दीजिए।
आशुतोष मिश्रा कुछ बोलना चाह रहे हैं, हमारे संवाददाता ग्राउंड पर ही मौजूद हैं।
जी।
आशुतोष, जल्दी से अपनी बात कीजिए क्योंकि अब तो फ्लाइट ने उड़ान भर लिया है जो जानकारी हमें मिल रही है, और तकरीबन डेढ़ से दो घंटे के इंतजार के बाद वहां पर ये लोग पहुंच जाएंगे। और क्या जानकारी देंगे आप हमें?
जी चित्रा, सिर्फ एक घंटा बीस मिनट, क्योंकि जैसे ही उड़ान भर भर चुकी है विस्तारा का वो विमान, एक घंटा बीस मिनट लगेगा श्रीनगर एयरपोर्ट पर वो विमान उतरेगा।
हम्म
और जैसे आखिरी बार जब आपसे चर्चा हो रही थी मैंने जिक्र किया कि हम कहाँ थे और कहाँ वापस खड़े कर दिए गए हैं। और तमाम ये जो रास्ते हैं, पुलिस कह रही है कि देखिए यात्रियों को असुविधा होगी, अब हम तो किनारे पहले ही खड़े थे। फिर आगे चूंकि विशेष अधिकारियों को, बड़े अधिकारियों को हमने आगे जाते हुए देखा, जाहिर है कि एयरपोर्ट के आसपास जो कुछ भी होगा वो सब प्रशासन नहीं चाहेगा कि वहां की तस्वीरें आप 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 तक या देश तक पहुंचे। लेकिन दूसरी सवाल वही जहां आप पूछ रही हैं वो महत्वपूर्ण है कि यहां पर एक सौ चौवालीस है, सारे बड़े नेता पहले से ही प्रिवेंटिव कस्टडी में हैं, तो आखिर वो लोग आकर के बातें किससे करना चाहते हैं, जब सरकार खुद कह रही है कि हालात अभी सिर्फ नियंत्रण में हैं, सामान्य होने में धीरे धीरे वक्त लगेगा। ये देखिए मेरे पीछे एयरपोर्ट का आप ये तस्वीरें देख रही हैं, अमूमन ये सुरक्षा हमेशा रहती है, लेकिन जाहिर है ऐसे मौकों पर, खासकर आज बीसवां दिन है अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटने के बाद, तो सुरक्षा और मुस्तैद कर दी गई है। और इसीलिए हर जगह पर मीडिया को भी कि आप जगहों पर ना जाएं, क्योंकि कहीं पर भी कोई भी घटना किसी के साथ भी हो सकती है। लेकिन इस बीच आपको ये बताऊं, तमाम बड़े अधिकारी श्रीनगर के, खासकर जो बला बडगाम जिला लगता है, वो एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। वहां पर जाहिर है तगड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई है।
हम्म
एयरपोर्ट से ही वापसी सबकी तय है, लेकिन एयरपोर्ट पर होगा क्या उस पर नजर रहेगी, क्योंकि मौसमी अशोक सिंघल उनके साथ सफर कर रहे हैं। नीचे उतरने के बाद आपको ये भी बताऊं कि एयरपोर्ट के आसपास और एयरपोर्ट प्रीमाइसेस के अंदर भी आप कैमरे का इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो जाहिर है वहां पर भी बहुत कुछ सियासी ड्रामा होगा। और उसके बाद हम ये भी इंतजार कर रहे हैं कि क्या गवर्नर की ओर से कोई बयान आएगा। पिछले दो दिनों से जो सरकार की औपचारिक प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ होती है वो भी नहीं हुई है। मीडिया सेंटर बनाया गया था जहां से हमें जानकारियां दी जाती थी, पिछले दो दिन से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं हुई है।
जी
तो आज ये भी उम्मीद होगी कि यहाँ मेरे पीछे सात सौ मीटर पीछे क्या होगा, सरकार की प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या होगा, और जाहिर है श्रीनगर में अगर एक्सेस नहीं मिला तो दिल्ली में बहुत कुछ होगा। चित्रा।
यहाँ पर अपने दर्शकों के लिए जानकारी दे दे आप जिसका जिक्र कर रहे थे आशुतोष, दरअसल श्रीनगर एयरपोर्ट के साथ ही देश के कई ऐसे एयरपोर्ट हैं जहां पर कैमरे को चलाने की इजाजत पहले से ही नहीं दी जाती है। अगर तो वही व्यवस्था पहले से ही श्रीनगर में लागू है। इस वजह से क्या आज जो मीडिया कैमरे वहां पर पहुंचे हुए हैं उनको वहां पर ऑन किया जाएगा नहीं किया जाएगा, इस पर हमारी रहेगी नजर, क्योंकि हमारे दो संवाददाता मौसमी सिंह और साथ ही अशोक सिंघल दोनों की मौजूदगी उस फ्लाइट के भीतर है। एक घंटे बीस मिनट जैसा कि आशुतोष हमें जानकारी दे रहे हैं, दिल्ली से श्रीनगर पहुंचने में लगेगा, लेकिन श्रीनगर एयरपोर्ट के बाहर इन नेताओं को, विपक्षी दलों को आने की इजाजत नहीं दी जाएगी। हमारे साथ राजीव जेटी जी भी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनके पास मैं जाऊं उसके पहले अशोक सिंघल हमारे संवाददाता जो इस वक्त उस फ्लाइट में मौजूद हैं जहां पर राहुल गांधी समेत तमाम नौ दलों के विपक्षी नेता इस वक्त फ्लाइट के अंदर होंगे और श्रीनगर आने के लिए उड़ान भर चुके हैं। क्या कुछ देखा है अशोक सिंघल ने अपने आंखों देखी, किन लोगों से बातचीत की है, जरा एक बार फिर से सुन लेते हैं।
गांधी सहित नाइन विपक्षी पार्टियों के नेता आज श्रीनगर जा रहे हैं और इसी फ्लाइट से जा रहे हैं। विस्तारा की ग्यारह पचास की फ्लाइट है, हम लोग इसी फ्लाइट में मौजूद हैं। राहुल गांधी पहुंच चुके हैं, तृणमूल कांग्रेस के नेता दिनेश त्रिवेदी पहुंच चुके हैं, डी राजा और एन सी पी के माजिद मेमन, तमाम लोग यहां पहुंच चुके हैं और पूरा मीडिया इसमें दिल्ली से इस फ्लाइट में मौजूद है। और ये लोग जानना चाहते हैं कि धारा तीन सौ सत्तर खत्म होने के बाद वहाँ के हालात क्या हैं, वहाँ लोगों से मिलना चाहते हैं और वहाँ के नेताओं से मिलना चाहते हैं। लेकिन जम्मू कश्मीर प्रशासन ने इनको श्रीनगर में आने से मना किया। इनका प्रशासन का ये कहना है कि इनके आने से वहाँ के हालात खराब होंगे, वहाँ की शांति भंग हो सकती है, इसलिए ये नेता श्रीनगर ना आए तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन जिस ढंग से प्रशासन ने कड़े तेवर दिखाए हैं, इनसे आग्रह किया, उसको देखते हुए लगता है कि श्रीनगर एयरपोर्ट से बाहर इन नेताओं को जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। लेकिन ये नेता जाना चाहते हैं। और जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने पिछले दिनों राहुल गांधी को न्योता दिया था कि आप आकर के वहाँ के हालात देखें। उस न्योते को राहुल गांधी ने स्वीकार किया था और उसके बाद आ, लेकिन जब न्योते को स्वीकार किया तो गवर्नर ने ये कहा कि आप जो हैं राजनीति कर रहे हैं इस मुद्दे पे, तो उसके बाद ये मामला आ, आ, आगे नहीं बढ़ पाया था। लेकिन राहुल गांधी ने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि जम्मू कश्मीर से रिपोर्टें ठीक नहीं आ रही हैं धारा तीन सौ सत्तर खत्म होने के बाद। उसके बाद ही राज्यपाल ने उनको न्योता।